क्वेश्चन में क्या है, in a car fall off a ledge and drop to the ground in 0.5 second. ठीक है, एक कार है वो क्या करती है, 0.5 सेकंड में क्या करती है, ग्राउंड पे गिर जाती है। What is the speed on striking the ground, आपको बताना क्या है, जो इसकी स्पीड क्या होगी जब वो क्या होगी, ग्राउंड पे गिरी होगी। Given g equal to 10 metre प्रति सेकंड स्क्वायर, ये जी की वैल्यू दी हुई है। And what is the average speed during the 0.5 second, आपको एवरेज स्पीड भी फाइंड करनी है। And how high is ledge from the ground, आपको बताना है जो लेज है वो कितना उसके ग्राउंड से ऊंचा है। देखिए सबसे पहले आपको पता होना चाहिए इसमें क्या दिया है, इसमें जी की वैल्यू कितनी दी है, जी की वैल्यू दी है कितनी, 10 मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर दी है। ठीक है, और टाइम क्या ले रही है गिरने में, टाइम ले रही है क्या, 0.5 सेकंड ले रही है। ठीक है, तो एक ही देखिए ये फ्री फॉल की कंडीशन होती है ना, तो उसमें क्या होता है, जो इनिशियल वेलोसिटी होती है ना, यू क्या होता है, जीरो होता है। ठीक है ना, किस केस में, केस क्या है इसमें, फ्री फॉल का। ठीक है ना, फ्री फॉल, ठीक है, राइटिंग समझिएगा। ठीक है ना, फ्री फॉल का केस है। ठीक है, आपको पता है v equal to क्या होता है, v equal to क्या, u plus A T होता है। ठीक है, तो आपको क्या करना है, v की वैल्यू निकालनी, u क्या हो गया, जीरो हो गया, a की वैल्यू क्या दी है आपको, 0.5 दी है, और t बराबर क्या होता है, मतलब t बराबर मतलब यहाँ पे ये आपका g होगा। ठीक है, तो ये क्या हो गया, g होगा आपका। ठीक है, सॉरी जी नहीं, a की वैल्यू क्या होगी यहाँ पे, g होगी। ठीक है, a क्या होगा आपका, g होगा। T क्या दिया आपको, 0.5 सेकंड दिया हुआ है। ठीक है, अब a की वैल्यू क्या दी है आपको, 10 दी है, तो इसको सॉल्व कर लीजिए। तो जो वेलोसिटी आएगी वो कितनी आएगी, इसमें वेलोसिटी कितनी आएगी, 5 मीटर पर सेकंड आएगी। ओके दोस्तों, तो जो आपका वेलोसिटी आएगी वो सबसे पहला क्वेश्चन आंसर क्या मिल गया आपको, 5 मीटर प्रति सेकंड मिल गई। अब सेकंड केस क्या बोल रहा था, एवरेज स्पीड निकालनी है। ठीक है, तो एवरेज स्पीड क्या होती है, देखिए जो एवरेज स्पीड होती है वो क्या होती है, ठीक है, जो एवरेज स्पीड क्या होती है आपकी, u plus v upon two होती है। ठीक है, अब u की वैल्यू क्या है, u की वैल्यू तो जीरो है, v की वैल्यू अपन ने अभी निकाली कितनी, 5 निकाली, अपॉन करना है 2 करना है, तो एवरेज वेलोसिटी कितनी आएगी, 2.5 मीटर पर सेकेंड आएगी आएगी। अब क्या बचा, एक क्वेश्चन आपका आंसर ये भी आ गया। ठीक है, अब क्या बचा आपका, आपको निकालना किसकी वैल्यू, अब आपको डिस हाइट की वैल्यू निकालनी है। ठीक है ना, लेज और ग्राउंड के बीच की। आपको पता है न्यूटन की तीसरी इक्वेशन क्या होती है, न्यूटन की तीसरी इक्वेशन क्या होती है, एस इक्वल टू क्या होता है, यू टी प्लस, ठीक है, half of A T square होती है, होती है ना, यही होती है ना। तो देखिए यू की वैल्यू क्या है यहाँ पे, जीरो है, तो जीरो हो गया, ठीक है ना, प्लस ए की वैल्यू क्या है, ए की वैल्यू क्या दी है आपको, टेन दी है, टी की वैल्यू क्या है, जीरो पॉइंट फाइव है, ठीक है, इसका करिए स्क्वायर कर लीजिए, कर लीजिए, इसको करिए सॉल्व, ठीक है, तो आपकी क्या आ जाएगी यहाँ से हाइट आ जाएगी, ठीक है ना, डिस्टेंस और हाइट वही है, ठीक है। यहाँ से करेंगे फाइव से फाइव कैंसिल, ठीक है, तो कितना आएगा zero point two five into करेंगे फाइव के साथ तो कितना आ जाएगा आपका, फाइव फाइव जो twenty five, two carry five two जो टेन, इलेवन ट्वेल्व, ठीक है, तो एक पॉइंट, तो जो आपकी हाइट आएगी ना वो कितनी आएगी, one point two five metre आएगी। ओके दोस्तों, एक बार वीडियो फिर से देखिएगा, आपको ईजिली समझ में आ जाएगी। ओके दोस्तों, अपन ने तीनों चीज़ें निकाल ली, ये हाइट आ गई, ठीक है, ये क्या आ गई उसकी एवरेज वेलोसिटी आ गई, और ये क्या आ गई उसकी वेलोसिटी आ गई। ओके दोस्तों।